कॉंग्रिस पार्टी के वरिष्ट नीता मनिश्वनकर अइयर की आत्मकत्था मैं मियोर्स ओफ आ मवरिक का दिल्ली में विमोचन हुआ लोग सभाचुनाब दुहजार चौविस से पहले अइयर ने अपनी आत्मकत्था के विमोचन की मौके पर अपनी ही पार्टी के दो पुर्फ परधानमंत्री को लेकर ऐसे खुलासे किये हैं जिसके बाद ये माना जुआ रहा है कि ये बयान कॉंग्रिस को नुक्सान अर्सीमहराओ के बारे में बोलते हो उन्होंने कहा कि वह बीजेपी के पहले प्रधानमंत्री थे अइयर के इस बयान पर बीजेपी प्रवक्ता संबीत पात्रा की प्रतिक्रिया भी सामने आई है उन्होंने क्या कुछ कहा सुनीए दो हजार उन्नीज के चुनाव से पहले गान्धी परिवार के मुकुटमनी मनी शंकर अईयर उन्होंने फिर से कहा था और उस बार पाकिस्तान में जा कर कहा था कि मोदी को हराना होगा मोदी को हराना होगा मोदी को हटाना होगा ये वही मनिशंकर एयर है जिनोंने 2019 के चुनाव से पहले घोशना की थी और जिस प्रकार के भाशा का प्रयोग किया था और कहा था कि नरेंद्र मोदी एक नीच आदनी है देश के तमाम लोग आश्चरी चकित रह गए थे कि आखिर गांधी परिवार के सबसे नज़दी की व्यक्ती इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग प्रधान मंत्री के लिए कैसे कर सकते है उसका भी नतीज़ा आपने देखा था लोगों ने इस प्रकार के घमंड से भरे स्टेटमेंट्स और इस प्रकार घमंड से भरे नेताओं का हश्ट क्या किया 2024 का चुनाव आ रहा है मुकुट मनी फिर से चमके इस बार बोला ही नहीं किताब भी लिग डाला है और एक विशय पे नहीं अनेक विशयों पे बोला है मुक्यत थ्री पीज P1 परिवारवाद P2 पक्षपात हिंदूओं के खिलाफ पक्षपात और P3 जिसके लिए घमंडिया के सारे नेताओं में होड लगी हुई है और लगेगी भी पाकिस्तान परिवारवाद पक्षपात और पाकिस्तान इन तीनों विशयों पर और यह तीन विशय यह जो घमंडिया अलाइंस है यह तीन विशय इस घमंडिया अलाइंस के सबसे फेवरिट विशय है उस पर मनीशंकर अयर जीने थेसिस प्रस्तुत किया है और Alliance के जो The soul of the Alliance Has been presented by Manish Shankar Ayer In the written format जो Alliance का आत्मा है उसे आत्मकथा के रूप में Manish Shankar Ayer ने रखा है परिवारवाद आप देखिए परिवारवाद को लेकर PV नर्सिम महराव जो Congress के ही प्रधान मंत्री रहे उनके लिए जिस प्रकार के शब्दों का प्रयोग किया गया है इस पस्ट्रूप से दिखाता है कि गांधी परिवार के प्रवक्ता गांधी परिवार से बाहर कोई और व्यक्ती देश का प्रधान मंत्री बन जाए चाहे वो Congress ही क्यों ना हो इस विशय को सह नहीं सकते हैं कदाचित सह नहीं सकते हैं और मैं याद दिलादू पीवी नरसिम महराओ जी वो व्यक्ती थे जो थे Congress के मगर गांधी परिवार के नहीं थे और गांधी परिवार से बाहर Congress के वो प्रथम व्यक्ती थे जिनोंने पांच वर्ष के कालखंड को बतोर परदानमंत्री पहली बार पूरा किया बगैर गांधी परिवार के होते हुए यह गांधी परिवार कभी सह नहीं सकती थी इसलिए मनीशंकर अयर द्वारा बुलवाया गया कि पीवी नरसिम महराओ ये तो भारती जनता पार्टी के ये तो Congress के इने आपको बता दी कि Congress नीता अयर ने कहा कि पूर परदानमंत्री पीवी नरसिम हराओ एक सामपरदाइक सोच वाले व्यक्ति थे इसके साथ ही उन्होंने कहा कि भाजपा के पहले परदानमंत्री अटल बिहारी बाजपाई नहीं नरसिम हराओ भाजपा के पहले प्यम थे इस ख़बर में फिलहाल इतना ही ताज़ा प्डीट के लिए बने रही One Year हिंदी के साथ